ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रोव साधर जैसी कृष्ण हमारे यूटूब चेनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारी धर मिंद्र शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं डेनिक राशी फल यह राशी फले 29 अगस्त 2024 गुरुवार का दिन है भादरपत महा के कृष्ण पक्ष की एका रशी तिती है इस दिन अजा एका रशी का महा परवर हेगा जिसे जया एका रशी के नाम से भी जाना जाता है आध्रा नामक नक्षत्र होगा तथा मिथुन राशी में चंदरमा भिराजित रहेंगे दिशासूल के अगर हम बात करें तो दक्षिन दिसा में होंगे इसलिए दक्षिन दिसा की यात्रा करना नुकसान दायक सिद्ध दक्षिन दिसा की यात्रा करना बहुत जादा अवश्यक हो तो जीरा खाकर के यात्रा का शुभारंब कर समना चाहिए राहुकाल जोकी दो पहर एक बच के तीस मिनिट से लेके तीन बजे तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का कोई शुभिया मांगली कारिक्रम आपको स कंपन नहीं करना चाहिए दैनिक ग्रह गोचर के दिए हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूरिदेव जोकी सिंग रासी में वहीं चंद्रमा मिथुन राशी में मंगल ग्रह मिथुन राशी में बुद्ध ग्रह सिंग रासी में देव गुरु ब्रहस पती जोकी ब्रशब र ये छे राशियां सबसे दिख भागिशा लेने वाली है करिक्षत्र में इनको उन्नति और प्रगति के उत्तम आउसर प्राप्त हो सकते हैं धनलाप के सांथ सांथ नया काम नई जुम्मिदारी नया मुकाम भी इनको मिल सकता है तो कुल मिलाकर के इन छे राशिवालों के तो यदि आप कोई भी शुबकाम करना चाते हैं मांगलिक कारिकर्म संपन्न करना चाते हैं तो सुबह चे बजे से लेके साड़े साथ बजे तक शुब का चोगडिया और उसके बाद सुबह साड़े दस से दोपर बारा बजे तक चर का चोगडिया दोपर बारा बजे से ल करेंगे मांगली कारी करेंगे नया काम करेंगे तो आपको अधिक से अधिक फाइडे का संयोग दिन पर थो सकता है अब हम आपको मेश से लेकर कि मीन सभी बारा राशी वालों का देनिक राशी फल पताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अंत तक देखेगा और देखने के बाद अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी कर दीजिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेश रासी की इस समय उचित ग्रहस्तिती आपका सकारात्मक रवया आपके लिए महत्वपूर्ण उपलब्दियां प्राप्त करवाएगा समय का भरपूर सद् रिष्टेदारों तथा संबंदियों के साथ आपके संबंद और अधिक मजबूत होंगे भविश्य संबंदि महत्वपूर्ण योजना बनेगी धनलाव होगा नया काम आपका शुरू हो सकता है और उपाई के रूप में किसी भी मंदिर में जाकर के यदि आप चावल का ड आपका रुजान बढ़ेगा और कुछ शुबह उसर भी आपको करिक्षितर में प्राप्त होंगे नय वाहन के खरिदने संबंदित योजना बनेगी यदि आपने उधार पैसा दिया है तो पैसा वापस मिलने से आर्थिक समस्या का समाधान हो जाएगा विध्यार्तियों को अपनी पढ़ाई में और अधिक ध्यान देने की आउशकता है मित्रों के साथ घुमने पिरने तथा मन और अंजन में अपना समय व्यर्थ नस्ट न करना चाहिए इससे आपके महत्तुपूर्ण काम अटक सकते हैं रुख सकते हैं और उपाई के रूप में यदि आप चने क कि डाल का दान किसी भी गरीब व्यक्ति को करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंग पांच होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं मितुन राशी की आज आप रोज मर्रा की जिन्दगी से हट करके दिन चरिया में कुछ नया पन लाने का प्रयास करेंगे इससे आपकी मानसिक वा शारीरिक ठकाबट दूर हो जाएगी तथा एक नई उर्जा का प्रभा अपने अंदर आप महसूस करें अर्थिक व्यवस्ता में सुधार होगा दिन आपका बहुत उत्तम साबित होगा और उपाई के रूप में भोजन में हरी सबजी का उप्योग करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भाग्यिशाली अंक नो होगा भाग्यिशाली रंग आपका औरेंज होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की आज कुछ महत्वपूर्ण तथा उच्पद आसीन व्यक्तियों के साथ आपकी मुलाकात होगी लंबी चर्चा होगी और जो चर्चा होगी आगे चल करके आपको ही फाइदा देगी और विरोधी आपके सामने परास्त हो जाएंगे कुछ महत्वपूर्ण शुरुवात हो सकती है तथा धनलाप के उत्तम आउसर आपको मिल सकते हैं उपाई के रूप में दूध का डान यदि आप मंदिर में करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई जाबित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग धार्मी कारियों में आपकी विशेश रुची रहेगी परिवार के साथ अधिक्तम समय आपका व्यतित होगा आर्थिक इसीती बहतर रखने के लिए बजट बना करके आपको चलना अवश्यक होगा और उपाई के रूप में यदि आप मसूर की डाल का डान किसी भी गरीब करेंगे तो आपका डिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं कन्याराशी की कोट कचेरी के मामलों में आपको फाइदा होगा और मांसिक तनाव से आपको मुक्ति मिलेगी होगा और उपाय के रूप में गाय को गुड़ खिलाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा अब हम बात करते हैं तुलाराशी की आज कोई भी काम करने से पहले अपनी अंतरात्मा की बाबा जाही बनी रहेगी और उपाय के रूप में किसी भी ब्राम्भन को या साधू संत को गुड़ और तिल का डान करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं व वश ही प्राप्त होगी नया वाहन नई वस्तु खरिदने के विशय में आप विचार विमर्श कर सकते हैं उपाय के रूप में नहाते समय अपने नहाने के पानी में तीर्थ जल गंगा जल या कोई भी तीर्थ का जल डाल करके इस्तनान करेंगे तो आपका दिन शुफलद कारियों में आपका रुजान रहेगा इस्ताई संपत्ती भूमी भवन वाहन की खरीद फरोक्त की कोई योजना चल रही है तो उसमें गंभीरता पुर्वक विचार करें इस समय परिस्तियां आपके पक्ष में हैं किसी भी प्रकार का कोई यदि कागजी कारवाही आप करते हैं तो उसको ध्यान से पढ़कर के ही आपको हस्ताक्षर करना चाहिए उपाई के रूप में घर से निकलते समय कोई भी मीठी वस्तु खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की आज किसी जर्वतमन मित्र की सहायता आपको करनी पड़ेगी और ऐसा करके आपको बहुत मानसिक शांती प्राप्त होगी और अध्यन रत भच्चों को अपनी महनत के मरोवांचित परिडाम हासिल होगे जिसे उनका होसला और आत्मिश्व और अधिक बढ़ने वाला है उपाय के रूप में यदि आप शंकर भगवान के मंदिर में काले तिल और गुड का दान करेंगे तो आपका डिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं कुम् दारी मिलने का योग है पदो नती भी आपको प्राप्त हो सकती है आपको स्वभाव में सोमेतावा आदर्श बना करके रखना बहुत आवश्यक होगा उपाय के रूप में किसी भी ब्राम्भन को यदि आप चावल और दाल याने खिचडी का दान करेंगे तो आपका डिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक चार होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की आज दिन चरिया में परिवर्तन लाने के लिए अपनी रुची पूर्ण कारियों में आप समय व्यतीत करेंगे इससे आपको खुश शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा तो मित्रो यह बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपाय तथा भागिशाली अंक और भागिशाली रंग हमने आपको पताए हैं हमारे इस ग्य